Welcome guys, JK loan job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि गाइज आपको पता है कि आपके एंट्रेंस एग्जाम जैसे कि आपका पैरामेडिकल का हो गया, बीएस नर्सिंग का हो गया, फार्मेसी का हो गया, उनकी तैयारी हम आपको करवा रहे हैं, राइट। और रोजाना हम आपको दो वीडियो अवेलेबल करवाएंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का भी अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो बोल देना गाइज, ठीक है। बायोलॉजी का उसका भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। दो दिन में एक बार आपको बायोलॉजी का मिल जाएगा, बट हमारी फिजिक्स और केमिस्ट्री कंटिन्यू रहेगी। ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, जो बीएस नर्सिंग का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए भी, और जो पैरामेडिकल का दे रहे और जो फार्मेसी का दे रहे उनके लिए, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। सो चलिए किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, लेवल क्या रहेगा और आपने कितना अभी तक सीखा, सब कुछ एनालिसिस इस वीडियो के माध्यम से हो जाएगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, अगर आपने केमिस्ट्री का नहीं देखा तो देख लेना, सुबह अपलोड कर दिया था वो केमिस्ट्री वाला। रोजाना दो वीडियोज मिलेंगे आपको, मॉर्निंग में आपको केमिस्ट्री मिल जाएगी और इवनिंग में फिजिक्स, ठीक है। या फिर आपको मॉर्निंग में फिजिक्स मिल जाएगी और इवनिंग में केमिस्ट्री, ठीक है, एक ही बात है। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट तक सिकुड़ी जाए, इसका द्रव्यमान वही रहे, तो पृथ्वी की सतह पर गुरुत्व के कारण त्वरण घटेगा, बढ़ेगा, एक प्रतिशत तक घट जाएगा या फिर कोई परिवर्तन नहीं होगा। सो गाइस यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट सिकुड़ जाए, ठीक है, कितना परसेंट, एक परसेंट सिकुड़ जाए, बट कंडीशन है कि द्रव्यमान वही रहना चाहिए, तो पृथ्वी की सतह पर गुरुत्व के कारण त्वरण पे क्या इफेक्ट पड़ेगा? सिंपल सी बात है, बढ़ेगा त्वरण, एक्सेलरेशन बढ़ेगा। इंग्लिश में भी आप रीड कर सकते हो, दोनों लैंग्वेज में आपके लिए दिया हुआ है सुविधा के लिए, ताकि इंग्लिश मीडियम वालों को भी कोई दिक्कत ना हो, हिंदी मीडियम वालों को भी कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। मेहनत करने के लिए हम तैयार है, बट थोड़ा सा मेहनत आप भी करो, वीडियो को, सारे वीडियोज को देखो हमारे चैनल पर जितने भी है, बहुत ही अच्छे अच्छे गाइस, बढ़ेगा, ठीक है त्वरण। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन तो आपको डायरेक्ट ही मिल जाएंगे सेम टू सेम, ठीक है। चलो आगे, एक दंड चुम्बक को धीरे धीरे जब एक अनुचुंबकीय पदार्थ के पास लाया जाता है तो अनुचुंबकीय पदार्थ निर्बलता से आकर्षित होता है, यानी कि अट्रैक्ट होता है, या फिर निर्बलता से पीछे, निर्बलता का मतलब फीडबली, ठीक है, पीछे धकेल दिया जाएगा, दृढ़ता से आकर्षित होगा या फिर अप्रभावित रहेगा, बताइए।
सिंपल। दंड चुंबक, चुंबक वाला चैप्टर तो आएगा हंड्रेड परसेंट। ये जो चुंबक है ना गाइस, यहाँ से तो क्वेश्चन बनेगा बनेगा हंड्रेड परसेंट बनेगा। आपके ट्वेल्थ में है फिजिक्स में, भौतिक विज्ञान में चुंबक वाला चैप्टर रीड कर लेना। इस प्रकार क्वेश्चन आएंगे वहाँ, अनुचुंबकीय पराचुंबकीय, ठीक है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा निर्बलता से आकर्षित होगा। चलो जी आगे। उत्तल दर्पण एक आवर्धित प्रतिबिंब कब बनाता है? When does a convex mirror form a magnify images? जब वस्तु एफ पर होती है, जब वस्तु टू एफ से परे होती है, जब वस्तु एफ और आर के मध्य होती है, यह कभी भी आवर्धित प्रतिबिंब नहीं बनाता है। उत्तल दर्पण एक आवर्धित प्रतिबिंब कब बनाता है गाइस? इसका आंसर हो जाएगा, अगर पहले पता है आपको तो टिक लगाओ, नहीं है तब भी लगाओ ताकि आपको गलतफहमी दूर हो। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका, यह कभी भी आवर्धित प्रतिबिंब नहीं बनाता है। ठीक है जी, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आपकी नॉलेज के चेक के लिए। अब बहुत सारे गाइज क्या करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सारे तो एफ से परे कर देते हैं, टू एफ के परे कर देते हैं। ये आपको नहीं करना, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। चलो आगे, न्यूमेरिकल है। एम द्रव्यमान एक स्प्रिंग से लटकाया गया है, ठीक है, और इसकी दोलन की आवृत्ति एफ है। स्प्रिंग को दो बराबर हिस्सों में काट काटा जाता है और समान द्रव्यमान को स्प्रिंग के दो टुकड़ों में एक से लटका दिया जाता है। द्रव्यमान के दोलन की आवृत्ति होगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन। स्प्रिंग मान लो कोई भी एम द्रव्यमान की, ठीक है, कोई भी बाहर लटकाया जाता है, ठीक है, इनसे कोई भी एम द्रव्यमान है, ये मान लो एम, इसको स्प्रिंग से लटकाया जाता है और इसकी दोलन की आवृत्ति एफ है। स्प्रिंग को दो बराबर हिस्सों में काटा जाता है, ये काट दिया इसको, एक हिस्सा है और एक हिस्सा है, ठीक है, और समान द्रव्यमान को स्प्रिंग के दो टुकड़ों में से एक से लटका दिया जाता है, ठीक है। द्रव्यमान के दोलन की आवृत्ति होगी, बताइए आवृत्ति पे क्या इफेक्ट पड़ेगा गाइस? पढ़ा होगा ना आपने, क्योंकि आपके क्वेश्चन इलेवेंथ से भी बन सकते हैं दो चार क्वेश्चन, तो आपका फर्ज बनता है कि थोड़ा सा नॉलेज इलेवेंथ का भी होना चाहिए। ज़्यादातर ट्वेल्थ से आएंगे बट कुछ क्वेश्चन इलेवेंथ से भी आएंगे।
इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गाइज आपका अंडर टू एफ, ठीक है, आपके भी आ गया होगा आंसर। देखिए गाइज फिजिक्स और केमिस्ट्री का तो ये फंडा है कि आपको फॉर्मूले, नियम, जितने भी आपके प्रिंसिपल्स है वो आपको पता होना चाहिए, रूल्स वगैरह। जिसको ये पता है वो आगे निकल जाएगा फिजिक्स और केमिस्ट्री में। तो न्यूमेरिकल में काम आता ही है, अदरवाइज थ्योरी तो आप कर, वैसे कर सकते हो अगर आपको पढ़ी होगी तो। लिफ्ट में खड़ा एक व्यक्ति त्वरण ए के साथ ऊपर की ओर बढ़ रहा है, व्यक्ति का आभासी वजन होगा वास्तविक वजन से कम, वास्तविक वजन से अधिक एवं सतत परिवर्तनशील, शून्य, वास्तविक वजन से अधिक एवं निश्चित मान के साथ। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका वास्तविक वजन से अधिक एवं निश्चित मान के साथ। वास्तविक मान से वजन से अधिक और निश्चित मान के साथ। चलो आगे, एक ट्रांजिस्टर के सामान्य एमीटर विन्यास में धारा लब्धि एक से अधिक है क्योंकि, सिंपल से क्यों है गाइस, बैकआउट ट्रांजिस्टर जानते हो ना, ट्रांजिस्टर डायोड कैपेसिटेंस, ट्रांजिस्टर जिसमें तीन तार होते हैं इस प्रकार का आता है एक डिवाइस, देखा होगा आपने कभी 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 तो देखा होगा इस प्रकार का कुछ कुछ, ये ब्लैक ब्लैक सा होता है ऐसा कुछ, और थ्री वायर्स होते हैं, उसको ट्रांजिस्टर बोलते हैं। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका, ठीक है, ऑप्शन थर्ड वाला। चलो आगे, ये थोड़ा न्यूमेरिकल बड़ा है, ये देखिए 20 किलोग्राम द्रव्यमान की एक गोलाकार गेंद 100 मीटर ऊंचे पहाड़ी के शीर्ष पर स्थित है। यह नीचे, देखो क्वेश्चन लंबा है, इसका मतलब डरना मत, क्वेश्चन लंबा है तो मतलब ईजी है, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने क्लियर कर दी। यह नीचे लुढ़कता हुआ जमीन पर एक चिकनी सतह पर आ जाता है, फिर 30 मीटर ऊंची एक और पहाड़ी पर चढ़ता है और अंत में जमीन से 20 मीटर की ऊंचाई पर एक क्षैतिज आधार पर नीचे लुढ़कता है। गेंद द्वारा प्राप्त वेग दिया गया है, यहाँ पर जी का मान क्या रखना है आपको, 10 मीटर सेकेंड इनवर्स, और गेंद द्वारा लिया जाने वाला रास्ता घर्षण रहित है। तो बताइए इसका वेग आपको बताना है, जी यहाँ पर दिया हुआ है। सिंपल सी बात है गाइज, फॉर्मूला अप्लाई कीजिए और पाइए, सिंपल। इसका राइट ऑप्शन आ जाएगा आपका 40 मीटर पर सेकंड।
क्वांटम संख्या बढ़ने पर एक परमाणु के ऊर्जा स्तर पर ऊर्जा स्तर का क्या होता है? क्वांटम संख्या बढ़ने पर एक परमाणु के ऊर्जा स्तर का क्या होता है? एक परमाणु का ऊर्जा स्तर स्थिर रहता है, एक परमाणु का ऊर्जा स्तर घटता है, एक परमाणु का ऊर्जा स्तर बढ़ता है, या फिर निम्न परमाणु संख्या के लिए ऊर्जा स्तर और उच्च परमाणु संख्या के लिए वृद्धि। क्वांटम संख्या से क्वेश्चन बन सकता है गाइस, क्वांटम नंबर। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपको एक परमाणु का ऊर्जा स्तर घटता है, ठीक है, एक परमाणु का ऊर्जा स्तर घटता है। चलो आगे, घूर्णी गति संभव है केवल दो या तीन विमीय गति में, केवल एक या दो विमीय गति में, केवल एक विमीय गति में, केवल तीन या एक विमीय गति में। सिंपल, केवल दो या तीन विमीय गति में। चलो आगे, एग्जाम नज़दीक है इसलिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर आपका कोई भी टॉपिक छूट रहा होगा तो यहाँ से आपको याद आ जाएगा कि हाँ ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, ठीक है। संवहन मुख्य रूप से इसमें नहीं होता है। एक भट्टी के चारों ओर हवा के तापन, फिलामेंट लैंप के गिलास को गर्म करने में, या फिर थल समीर और जल समीर, या फिर पानी के उबलने। संवहन मुख्य रूप से नहीं होता, यानी कि convection does not take place primary in. इसका ऑप्शन हो जाएगा राइट, फिलामेंट लैंप के गिलास को गर्म करने में जो निर्वाचित किया गया है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलो जी आगे, 16 किलोवाट वाला एक इलेक्ट्रिक हीटर पानी में डुबाया जाता है। पानी के 100 डिग्री सेंटीग्रेड के स्थिर तापमान तक पहुंचने के बाद 100 डिग्री पर 200 ग्राम वाष्प का निर्माण करने के लिए लिया गया एल वाष्प यानी कि 540 किलोग्राम है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? फॉर्मूला अप्लाई कीजिए, आंसर पाइए। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका 210। चलो आगे, एक सीधी छवि वस्तु के आकार में दो गुना बड़ी होती है जो 20 सेंटीमीटर वाले वक्रता त्रिज्या के अवतल दर्पण का उपयोग कर के प्राप्त की जाती वस्तु की स्थिति ज्ञात कीजिए।
क्वेश्चन को समझो कि एक सीधी छवि वस्तु के आकार से दो गुना बड़ी होती है, जो 20 सेमी वाले वक्रता त्रिज्या के अवतल दर्पण का उपयोग करके प्राप्त की जाती है। वस्तु की स्थिति ज्ञात कीजिए। दर्पण के सामने तीन पॉइंट तीन सेंटीमीटर, दर्पण के सामने फाइव सेंटीमीटर, दबी से टेन सेंटीमीटर, दर्पण के सामने सिक्स पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। इसका करेक्ट ऑप्शन ईमानदारी से पहले रब पे कीजिए गाइज, क्योंकि आपके एग्जाम आ चुके हैं, थोड़ा सा पेन चलाना सीखिए। आई होप आपने रब पे किया होगा इसको थोड़ा सा, और उसके बाद आंसर मैच करवाया होगा, तो आपका आंसर यही आया होगा दर्पण के सामने फाइव सेंटीमीटर की दूरी पर। नहीं आया तो आप फेसबुक इंस्टाग्राम पे बता सकते हो हमें, ठीक है, कि ये क्वेश्चन हमें समझ में नहीं आया, बताइए। दर्पण के सामने पाँच सेंटीमीटर की दूरी वैसे आ जाएगा। फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, आपको कौन सा फॉर्मूला लगेगा, वहाँ पर जो पूछा है वो वाला फॉर्मूला लगेगा। देखो जिसमें जो चीज़ आपको दे रखी हो ना कि ये चीज़ें कौन से फॉर्मूले में आती है, बस वही लगाना है आपको। वैसे फॉर्मूले काफ़ी सारे होते हैं, आपको पता है केमिस्ट्री फिजिक्स में, बट कौन कौन सी चीज़ें आपको दी गई है, अगर नई दे रखी है तो वो किस तरह हमको मिल सकती है, फिर वो फॉर्मूला लगाओ, ठीक है, यही होता है आपसे। चलो आगे, फेसबुक इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। द्रव्यमान एम वाला एक गतिमान कण द्रव्यमान टू मीटर के दूसरे स्थिर कण के साथ आमने सामने टकराता है और इससे चिपक जाता है। टक्कर के बाद एम द्रव्यमान में प्रारंभिक गतिशील ऊर्जा के कितने अंश की हानि होगी? Four by three, eighteen by nineteen, eight by nine, nine by eight. इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका, आप इसको करोगे तो आ जाएगा आपका भी आंसर एट बाई नाइन, ठीक है। चलो जी आगे, सामान्य समायोजन के लिए सेट किए गए खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बीस है। यदि अभिदर्शी की फोकस दूरी वन मीटर है, नेत्रिका की फोकस दूरी होगी। फोकस दूरी सिंपल सत्तर सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर, पचास सेंटीमीटर। कितना कैसे क्वेश्चन बनते हैं आपके गए। अब आप बोलोगे सर फोकस दूरी का सूत्र क्या होता है, तो ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया ना, आपको पता है तो लगाओ फॉर्मूला। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका पाँच सेंटीमीटर, ठीक है।
क्वेश्चन मिलते रहेंगे, लाइक अब मिलते रहेंगे तो आपको भी क्वेश्चन मिलते रहेंगे, उसमें कौन सी शक की बात है। और ये भी क्वेश्चन कम लग रहे हो तो एक और चैनल है जी के एम सी क्यू एम के, यहाँ पर भी आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के क्वेश्चन पा सकते हो रोजाना। इसका लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ये भी हमारा ही चैनल, ठीक है, यहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे क्वेश्चन रोजाना। टेन सेंटीमीटर और माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर फोकस लंबाई वाले दो लेंस संपर्क में रखे हैं। अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब दूरी पर समायोजन द्वारा निर्मित होगा। कितनी दूरी पर? Twenty centimetre, ten centimetre, thirty centimetre या फिर इन्फाइनाइट। क्या होगा आंसर इसका गाइस? आपको बताना था कि आपका माइंड भी तो काम करे ना। अगर हम ही इसको रीड करके, हम ही इसका ऑप्शन बोल के, हम ही आंसर फॉर्मूले सब कुछ दे देंगे तो आपका माइंड काम करना बंद कर देता है इसी कंडीशन में। अगर क्वेश्चन पूछ के छोड़ दे कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा तो आपका माइंड काम करता है कि हाँ को कौन सा लगेगा, कौन सा लगेगा, और कौन से के चक्कर में बहुत सारे फॉर्मूले वैसे याद हो जाते हैं क्योंकि आप सारे फॉर्मूले देखोगे तो उनका रिवीजन होता है। तो ये टेक्निक बहुत इफेक्टिव है। अनंत पर रखे वस्तु का प्रतिबिंब दूरी पर समायोजन द्वारा निर्मित होगा। कितनी दूरी पर होगा? इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका बीस सेंटीमीटर, ठीक है, बीस सेंटीमीटर दूरी पर संयोजन द्वारा निर्मित होगा। लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में।